Hello एवरीवन, आज हम लोग basic electronics का लेक्चर नंबर सिक्स देखने जा रहे हैं और ये आपका लास्ट लेक्चर है, ठीक है। ELECTRONICS का मॉड्यूल वन का लास्ट लेक्चर है, ठीक है बाबू। इसमें हमको कुछ बताना है, दो मिनट आप सुनिएगा। मॉड्यूल वन का लेक्चर नंबर सिक्स है। जितने सारे टॉपिक मॉड्यूल वन में थे कंप्लीट करा दिए गए हैं। थोड़ा बहुत क्या होता है ना कि इस 2018 में सिलेबस चेंज हुआ था, ठीक है। तो सिलेबस चेंज हुआ था तो वहाँ क्या होता है कि प्रीवियस ईयर वाला क्वेश्चन पे कॉपी पेस्ट करते हैं जो पेपर बनाते हैं, तो पेपर कॉपी पेस्ट करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि जब 2019 में क्वेश्चन बना होगा तो कॉपी पेस्ट हो गया होगा पिछले साल वाला, तो वही कॉपी पेस्ट होते होते एक आध क्वेश्चन अभी तक आपको आ जा रहा है जो आपके सिलेबस में नहीं है। तो वो सब क्वेश्चन को पढ़ना जरूरी नहीं है। अगर आप प्रीवियस देख ईयर देख के बोलेंगे सर ये इस टाइप का क्वेश्चन पूछे हुए हैं सिलेबस में, तो वो आपका सिलेबस का पार्ट नहीं है। लेकिन हाँ, फिर भी आपको जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है सबको करवाया जाएगा। तो उस दिन आपको जब प्रीवियस ये मॉड्यूल जैसी चार मॉड्यूल है, एक मॉड्यूल तो खत्म हो गया, तीन मॉड्यूल और जैसी खत्म होगा वैसे ही आपका प्रीवियस ईयर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे छोटा बड़ा क्यों बढ़ा जो क्वेश्चन होगा सब वहाँ पे मेंटेन हो जाएगा। तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना, आपको जितना होते जा रहा है बस उतना पढ़ते जाइए, ठीक है, बहुत ही बेटर हो जाएगा। ऐसा आपको नोट्स कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग जेनर डायोड लेक्चर नंबर सिक्स और लास्ट लेक्चर है इस मॉड्यूल का। तो आइए, जेनर डायोड क्या है। अभी तक जितने टाइप का डायोड आप पढ़ते आ रहे थे उसी टाइप से कि जेनर डायोड भी है जो स्पेशल सेमीकंडक्टर डायोड का बना होता है, ठीक है। A Zener diode is a special type of PN junction semiconductor diode. ये वर्क करता है फॉरवर्ड बेस पे, ठीक है। ये वर्क ओनली करता है, it can work in forward bias, only forward bias, but but कुछ स्पेशल केसेस में, कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट पे ये रिवर्स बेस का काम करता है। कुछ वोल्टेज तक के फॉरवर्ड बेस काम करता है, उसके बाद रिवर्स बेस का काम करता है, ठीक है। तो उसको भी हम लोग देखेंगे। It can work in forward bias as that PN junction diode and it can also work in reverse bias that make it special. जब इसको आप स्पेशल रूप से बनाते हैं तब ये क्या करता है, रिवर्स बेस का भी काम करता है। तो समझेंगे हम लोग ग्राफ में। It reverse bias Zener diode works as a voltage regulator. क्या होता है कि वोल्टेज को आप रेगुलेट कर सकते हो, तो वोल्टेज को एक कांस्टेंट वैल्यू पर मेंटेन कर सकते हो। मतलब ये रे, वोल्टेज रेगुलेटर, रेगुलेटर का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को कंट्रोल करना। तो यहाँ पे जो वोल्टेज है इसका, वो जो वोल्टेज होता है इसमें कंट्रोल कर सकते हैं आप जेनर डायोड से, ठीक है। तो it reverse bias Zener diode works as a voltage regulator. जब वो रिवर्स बेस में जाता है डायोड तो वोल्टेज रेगुलेटर का काम करता है। इसका सैम्बल देखते हैं तो आप जो नॉर्मल डायोड था उसका सैम्बल कैसे देख रहे थे, सैम्बल एक सेकेंड, इस टाइप से आप सिंबल इसका देख रहे थे, ठीक है। ये है जनरल, सॉरी आपका नॉर्मल का पहले दिखाना है ना, तो नॉर्मल कैसे बना रहे थे अभी तक आप, ऐसे बना रहे थे, ये था आपका नॉर्मल डायोड। लेकिन जेनर डायोड में देखिए जेड से डिनोट है यहाँ पे, ठीक है, जेनर डायोड, तो इसको ये नोड हो गया आपका, ये कैथोड हो गया, तो ये आपका जेनर डायोड हो गया। अब इसका करेक्टरिस्टिक पढ़ते हैं, तो अगर इसका वी आई करेक्टरिस्टिक देख, देखने जाते हैं तो यहाँ सेम नॉर्मल डायोड की तरह काम कर रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए जो आपका इसमें फॉरवर्ड बेस में था, जब आप नॉर्मल डायोड पढ़ रहे थे तो उसका वी आई करेक्टरिस्टिक दिखाए थे, तो उसमें क्या था कि एक थ्रेश होल्ड वोल्टेज पे इसका वैल्यू राइज करना स्टार्ट कर रहा था करेंट की ओर, ठीक है। कब, तो सिलिकॉन के लिए 0.7 वोल्ट था और जर्मेनियम के लिए कितना था, 0.3 वोल्ट था। याद होगा आपको कि जब बता रहे थे कि थ्रेश होल्ड के बारे में, थ्रेश होल्ड क्या होता है, तो जैसे आप केमिस्ट्री में भी पढ़े होंगे कि थ्रेश होल्ड एनर्जी या फ्रीक्वेंसी क्या होता है। जब मेटल पे high high E M R radiation pass किया जाता है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलना स्टार्ट होता है, तो कितना मिनिमम एनर्जी दे के वो निकलना स्टार्ट हो, उसी को थ्रेश होल्ड कहते हैं। तो कितना मिनिमम वोल्टेज पे करेंट चेंज नहीं होता है, मतलब कितना मिनिमम वोल्टेज दिया जाए ताकि ये करेंट में चेंज होना स्टार्ट कर दे, तो ही सिलिकॉन में 0.7 वोल्ट दिया जाता है और जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट पे ही राइज करना स्टार्ट कर देता है। तो ये तो कहानी हो गया नॉर्मल डायोड की तरह। अब आते हैं जेनर डायोड में देखते हैं, तो वोल्टेज देने पे ये कुछ टाइम तक जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाते हैं करंट बढ़ते जाता है थोड़ा, उसके बाद एक टाइम ऐसा आता है कि उसी वोल्टेज पे करंट शार्पली इंक्रीज कर जाता है। वोल्टेज तो अब नहीं बढ़ता है लेकिन करंट बढ़ना बहुत तेज़ी से स्टार्ट हो जाता है, बहुत ही शार्पली इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। तो जिस पॉइंट पे वोल्टेज शार्पली इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ था उस, उस पॉइंट को हम लोग I Z minimum के नाम से जानते हैं। अभी न्यूमेरिकल बताएंगे आपको, तो न्यूमेरिकल में ये चीज़ याद रखिएगा कि I Z minimum क्या था, I Z maximum क्या था, ठीक है। तो जिस पॉइंट पे वोल्टेज बढ़ना स्टार्ट हो जाता है उसको हम लोग I Z minimum के नाम से जानते हैं, और जहाँ तक बढ़ता है, जहाँ तक बढ़ता है उसको I Z maximum के नाम से जानते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद भी बढ़ सकता है, इसके बाद भी बढ़ सकता है, लेकिन डायोड आपका डैमेज हो जाएगा। अगर I Z maximum से आगे बढ़ेगा तो आपका डायोड क्या हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं तक हम लोग बढ़ाते हैं ताकि वो मैक्सिमम उसका जो करंट है वो गेन करे, मैक्सिमम से ज़्यादा नहीं करते, नहीं तो वो क्या हो जाता है, डैमेज हो जाएगा आपका डायोड, ठीक है। तो उसको ये मिनिमम I Z minimum हो गया, I Z maximum हो गया। इस रीजन को हम लोग रीजन ऑफ वोल्टेज रेगुलेशन के नाम से जानते हैं। इस वोल्टेज को हम लोग किस नाम से जानते हैं, regulation of voltage, region of voltage of regulation के नाम से जानते हैं।
तो यहाँ पे क्या होता है, आई जेड का I Z minimum to I Z maximum, I Z minimum I Z maximum maximum के रीजन में वोल्टेज रेगुलेशन कहते हैं। इसमें वोल्टेज का मान नहीं बढ़ता है, बस करंट की मान बढ़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बता चुके हैं। अब क्या देखते हैं, नीचे पॉइंट आते हैं। A voltage regulator circuit keep the load voltage constant is respective change in input voltage और लोड रेजिस्टेंस। अगर आप जब वोल्टेज कांस्टेंट रखते हैं तो इनपुट वोल्टेज और लोड रेजिस्टेंस में जो चेंजेज होता है वो देखते हैं हम लोग फिगर में जाके, ठीक है। तो फिगर में देखेंगे और यहाँ पे कुछ दो अप्रोक्सीमेट, जिससे यहाँ पे फॉर्मेशन क्या मतलब कुछ पैटर्न बताते हैं कि आपका एग्जाम में चौदह नंबर और सात नंबर की कहानी होता है। मतलब कोई क्वेश्चन सात नंबर का है, कोई क्वेश्चन चौदह नंबर का है। मान लीजिए आठवां नंबर क्वेश्चन है या पांचवा नंबर क्वेश्चन है, सात सात में पूछता है तो आठ का ए आठ का बी करके पूछ देता है, ए सात नंबर का ए सात नंबर का, या एक ही क्वेश्चन पूछे तो वो चौदह नंबर का पूछ देता है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन चौदह नंबर का होता है। तो आप तो थर्ड सेमेस्टर में तो आप तो एग्जाम दे चुके होंगे, ठीक है, आपको पता है। तो ये जो होता है चौदह नंबर का, तो सात नंबर में पूछेगा तो बस जितना अभी तक बताया जेनर डायोड के बारे में, तो यहाँ से यहाँ तक लिख दीजिएगा। लेकिन वही चौदह नंबर में पूछेगा तो कुछ आपको थोड़ा बहुत वहाँ पे कॉपी भरना होगा। तो उसी कॉपी भरने के लिए अभी थोड़ा सा बता रहे हैं कि उसके बाद हम लोग दो पॉइंट और कंसीडर करते हैं, ideal approximation of Zener diode और दूसरा practically approximation of Zener diode. तो ideal approximation of Zener diode में क्या करते हैं, जो डायोड दिख रहा है, जेनर डायोड दिख रहा है, इधर बैटरी दिख रहा है, दोनों इक्वल होता है ब्रेकडाउन, जेनर ब्रेकडाउन के लिए। एक जो आपका बैटरी है ये आपका क्या है, वोल्टेज है, ठीक है। तो अगर इस तरह से हम बोले कि अगर इनपुट वोल्टेज वैरी करता है तो किस तरह से, एक सेकेंड, हाँ वो वो वाला फिगर नीचे है, ठीक है, हाँ नीचे आएंगे तो समझाएंगे, ठीक है, उसी फिगर को देख रहे थे तो फिगर नीचे है। तो चलिए यहाँ पे जो जो बताना है पहले उसी को बता देते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे थे यहाँ पे कि यहाँ Zener diode operating in breakdown region ideally act like a battery of a value equal to breakdown voltage, ठीक है। यहाँ पे जो इसका बैटरी है और यहाँ पे जो ब्रेकडाउन वोल्टेज होगा दोनों इक्वली बिहेव करेगा, ठीक है। इस केस में अगर हम कौन का केस में, आइडियली के केस में जो जेनर डायोड है बैटरी है इक्वली बिहेव करेगा, मतलब उसके बैटरी की तरह बिहेव करेगा जेनर डायोड। और अगर हम second approximation of Zener diode बोले, जिसको हम लोग प्रैक्टिकल जेनर डायोड के नाम से जानते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि ये जो आपका जेनर रेजिस्टेंस है और ये जो वोल्टेज जेनर वोल्टेज है, ये दोनों का समेशन होता है इसके इक्वल। इसके वोल्टेज का इक्वल कौन होता है, आर जेड यानी जेनर रेजिस्टेंस और जेनर वोल्टेज, ये दोनों का इक्वल होता है इस जेनर वोल्टेज का, ठीक है। तो total voltage drop across Zener diode, इसके अक्रॉस जितना भी वोल्टेज ड्रॉप है वो इक्वल कैसे किसका होगा, breakdown voltage, breakdown voltage and voltage drop across Zener diode, Zener resistance, ठीक है। जेनर रेजिस्टेंस और ये वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज के summation is equal to Zener voltage, ठीक है। यहाँ पे जो इस जेनर डायोड में जो वोल्टेज मिल रहा है ये दोनों वोल्टेज के क्या होगा, इक्वली होगा। और यहाँ जो आर जेड ई होता है बहुत ही स्मॉल होता है, बहुत ही कम रेजिस्टेंस होता है उसका। तो ये दोनों आपको लिखना आपको जरूरी है, अगर चौदह नंबर में पूछेगा तो इसको बना दीजिएगा। ये दोनों का बड़ा इजी पॉइंट था, ये दोनों यहाँ पे इक्वल है, यहाँ पे जेनर रेजिस्टेंस और वोल्टेज के इक्वल है जेनर डायोड, ठीक है। तो यहाँ पे आई होप बहुत ही अच्छे से क्लियर हो, हो गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से समझने वाला पॉइंट है, ठीक है, यहाँ से समझते जाइएगा। ये पूछ क्या रहा है, रेगुलेटिंग एक्शन ऑफ जेनर, ये समझिएगा तो न्यूमेरिकल बनेगा, ठीक है, यहीं से न्यूमेरिकल है। तो regulating action of Zener diode with varying input voltage, अगर इनपुट वोल्टेज वैरी करता है तो किस तरीके से आउटपुट को रेगुलेट करेगा, तो इसके लिए डायग्राम देखते हैं। ये इसके लिए डायग्राम है कि बता रहा है ना, ये पूछ रहा है ना कि इनपुट वोल्टेज को वैरी करवाएंगे तो किस तरह से आउटपुट को रेगुलेट करेगा, कैसे आउटपुट को देगा ये, ठीक है। ये वेरिएबल है, ठीक है, ये वेरिएबल इनपुट है, तो आउटपुट किस तरह से आएगा हमको, मतलब किस तरह से ये इनपुट को, इनपुट है जो आउटपुट को रेगुलेट करके आंसर देगा, तो उसी चीज़ को देखना है। तो चलिए देखते हैं बारी बारी से। ये आपका जो वेरिएबल इनपुट है, वेरिएबल, वेरिएबल इनपुट दिखाया है, ये सप्लाई कर रही है, ठीक है, ये जो आई को करंट को सप्लाई कर रही है, तो उस केस में यहाँ, यहाँ पे जो है, यहाँ पर, यहाँ पर इसके अक्रॉस जो आउटपुट कैसे मेंटेन रहेगा वो देखना है आपको। I L है, ये क्या है, I L है, एक सेकेंड, हाँ I L है, पर आप आउटपुट ले सकते हैं, ये I L है, यहाँ पे आउटपुट ले लिए। सब पहले फिगर को समझ लीजिए बढ़िया से, फिर से बोल रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। ये आपका इनपुट है, ये रेजिस्टेंस है, यहाँ पे I L current है, लोड करंट है, ये लोड रेजिस्टेंस है, यहाँ पे I Z है, यानी वोल्टेज ब्रेकडाउन है, ठीक है, और यहाँ पे आउटपुट है। तो इतना चीज़ आप नेमिंग से समझ गए होंगे। अब बोलेंगे तो ध्यान दीजिएगा, जहाँ बोलेंगे वहाँ पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। कहाँ गया पेन, चलिए सुनिएगा। सबसे पहला केस, अगर वोल्टेज बढ़ाते हैं, ठीक है, यहाँ देखिएगा, when we I increasing, जब वोल्टेज को बढ़ाते हैं, वेरिएबल है ना, मतलब वेरिएबल ले रहे हैं तो वेरिएबल का मतलब चेंज हो सकता है, बढ़ भी सकता है, घट भी हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या ले रहे हैं कि when we I increasing, ठीक है, तो we note जो होता है वी जेड के बराबर होता है, we output जो होता है ये वी जेड के बराबर होता है। क्यों बराबर होता है देखते हैं।
बिकॉज वी जेड एक बार ब्रेक डाउन में चला गया, ये जो वी जेड है एक बार ब्रेक डाउन में चला जाता है तो ये बैटरी की तरह काम करता है। अभी ऊपर दिखाए थे आइडियली के केस में, ठीक है, ये बैटरी की तरह काम करने लगेगा। जो बैटरी की तरह काम करेगा उसका वोल्टेज होगा वी जेड, ये जो वोल्टेज है इसका वी जेड होगा, और पैरेलल में है तो कह सकते हैं कि पैरेलल में वोल्टेज होगा जो सेम होता है। पैरेलल में अगर वोल्टेज जो होता है तो इसका वोल्टेज, इसका वोल्टेज पैरेलली में वोल्टेज क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। तो वोल्टेज इस, इसके ऊपर वोल्टेज जो आपका डायोड है, वोल्टेज जो इसका है पर वोल्टेज और इस पे वोल्टेज वही होगा जो आउटपुट पे रहेगा। एक सेकेंड ऊपर भाग गया, क्योंकि आपको पता है ना कि वोल्टेज पैरेलली में सेम होता है, तो इस पे जो वोल्टेज होगा इस पे भी वोल्टेज होगा, वही इस पे वोल्टेज होगा, तो इनपुट के बराबर हो गया, इनपुट के बराबर ही आउटपुट हो जाएगा। तो इस पे जो वैरी करने पे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, इस पे वैरी करे तो वोल्टेज तो सेम ही रहेगा बाबू, कोई चेंज होने वाला है नहीं। तो I Z की करंट की वैल्यू जरूर वैरी करेगा। अब वोल्टेज तो नहीं वेरी कर रहा है, लेकिन पैरेलली में करंट वेरी करता है ना, करंट में पैरेलली में करंट वेरी करता है, तो करंट की वैल्यू जरूर वैरी करेगा। वो क्या होगा, यहाँ पे I S है, यहाँ पे I S ले रहे हैं, सबका नेमिंग कर देते हैं ताकि सोल्यूशन करना आसान हो। ये I S दे देते हैं, ये I L तो है ही, आई I Z है, ठीक है। तो यहाँ पे जो I S का वैल्यू होगा, आई ए जो करंट दिया रहा है, तो यही ना करंट डिवाइड हो जा रहा है, कुछ करंट उधर से निकल जा रहा है, कुछ करंट इधर से निकल जा रहा है। तो I S equal to क्या हो जाएगा, I L plus I R. I S equal to क्या हो जाएगा, I L plus I R, ठीक है। I R नहीं, सॉरी एक सेकेंड, I Z है ना, एक सेकेंड एक सेकेंड, ये क्या है, I Z है, ठीक है। ये हो जाएगा यहाँ पे I Z. इतना क्लियर है। तो बेस, बेसिकली आर एल में कोई वेरी ही नहीं कर रहा है, यहाँ पे आर एल में कोई वेरी नहीं कर रहा है, तो I L में भी कोई वेरी नहीं होगा। जब आर एल में कोई वेरी नहीं होगा तो I L में भी वेरी नहीं होगा, तो चेंज किसमें होगा बताइए। तो I S equal to I L plus I Z ही होगा, लेकिन आर एल में वेरी नहीं कर रहा है तो ये, ये वेरिएबल नहीं होगा, ये वेरिएबल नहीं होगा, I L variable नहीं, I Z sorry I L, I L variable नहीं होगा, ठीक है। तो चेंज जो होगा किसमें होगा, जेड वाला में होगा। हमको इक्वली मेंटेन रखना है, ठीक है, इक्वली मेंटेन रखना है। एक सेकेंड फिर से बताते, ध्यान दीजिएगा। I S equal to जो हम यहाँ से करंट सप्लाई कर रहे हैं वो किसके बराबर होगा, I L plus I Z के बराबर होगा। I R I sorry R L में कोई वेरिएशन नहीं है, किसमें वेरिएशन है, वी आई में, इनपुट में हम वेरिएशन ले रहे हैं, तो आर एल में कोई वेरिएशन नहीं है तो I L में भी वेरिएशन नहीं होगा। तो ये इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है। इसको हमको बढ़ाना है, बढ़ रहा है, तो कौन बढ़ेगा, कौन बढ़ेगा, I Z बढ़ेगा, यानी इसको आई मैक्सिमम बोल सकते हैं हम। I Z को आई जब बढ़ गया तो इसको आई कहाँ तक बढ़ाना है, मैक्सिमम तक बना बढ़ाना है। उसे ज़्यादा होता था क्या हो जाता था, डायोड डैमेज हो जाता था। तो इसको कहाँ तक बढ़ाना है, तो आई जेड मैक्सिमम तक बढ़ाना है। तो वही यहाँ पे दिया है when I is increasing तो V naught is equal to V Z as long as कहाँ तक, I Z less than I Z maximum तक, ठीक है। तो आई होप समझ में आ गया होगा कि जब पैरेलल में है तो वोल्टेज नहीं बढ़ा तो इनपुट के बराबर आउटपुट हुआ, और यहाँ पे I S equal to I L plus I Z होगा, तो I L same है और इसको हम करेंट बढ़ाना चाह रहे हैं तो किसमें वेरिएशन होगा, किसमें बढ़ेगा, आई जेड मैक्सिमम होगा, तो ही हो गया। उसी तरह से अगर हम डिक्रीज करें तो, तो डिक्रीज करें तो कहाँ तक मिनिमम होगा, ये आई जेड मिनिमम तक होगा, I Z minimum same condition पे, ठीक है, सेम कंडीशन पे। और यहाँ पे आई एस है, आई सिर्फ आई लिखिए या आई एस लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आई जेड इजकल टू क्या हो गया, ये फॉर्मूला भी पढ़ रहे थे, I S is equal to I L plus I Z, हमको निकालना आई जेड, तो आई जेड इजकल टू क्या हो जाएगा, I S minus I L, ठीक है, यही फॉर्मूला लिखा हुआ है। अब आगे पढ़िए तो बाबू, regulating action zener diode with varying varying load resistance. अभी अभी हम किसको वेरी कर रहे थे, वोल्टेज इनपुट को वेरी कर रहे थे, अब हम रेजिस्टेंस को वेरी करते हैं। तो देखिएगा लोड रेजिस्टेंस को वेरी करते हैं, बढ़ाते हैं, तो I L क्या हो जाएगा, घट जाएगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आई इजकल टू क्या होता है, वी अपॉन आर ना, तो आर क्या हो गया, अगर आर को बढ़ाइएगा तो आई क्या घटेगा, घटेगा। तो उसी तरह से जब आर एल को बढ़ा रहे हैं तो I L क्या होगा, घटेगा, बट आई रिमेन कांस्टेंट. ये जो आई है, आई एस है, आई एस नाम दे देते हैं या सिर्फ आई नाम दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो है आई इजकल टू क्या होता है, I Z plus I L होता है, मतलब जो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया इधर इधर, ये किसके बराबर था, इस आई एस के बराबर था। दोनों तरफ जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ आई जेड आई एल, ये किसके बराबर था, आई एस के बराबर था। तो I S equal to I Z plus I L. अगर हम आर को बढ़ा रहे हैं तो I L क्या हो रहा है, घट रहा है, तो उस केस में क्या होगा, जेड मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। तो I remains constant since I L घटेगा तो आई जेड क्या होगा, बढ़ेगा, आई जेड क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। तो ये सब कुछ बताने वाला चीज़ खुद सोचना, ये सब चीज़ तो ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे करेंट और रेजिस्टेंस से रिलेशन वाला। यहाँ डायोड का कोई कहानी ही नहीं है कि कौन बढ़ रहा है, लोड बढ़ रहा है, रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, वही देख रहे हैं। यहाँ डायोड का कोई चर्चा चल रहा है, कोई चर्चा नहीं चल रहा है। यहाँ पे लोड रेजिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं तो लोड करंट क्या हो रहा है, घट रहा है, ऐसे ऑटोमेटिक घटेगा। आपको खुद पता है कि I equal to V upon R होता है, तो आर को बढ़ाएंगे तो करंट घटवे करेगा। इसमें सोचने कहीं कुछ लग रहा है आपको, ठीक है। यहाँ कोई कंसेप्ट ही नहीं है, सिर्फ बढ़ रहा है घट रहा है। देखिए आई रिमेन्स कांस्टेंट है तो I L घटेगा तो आई जेड क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे आई एस रिमेन्स कांस्टेंट रखना है, इसमें कोई चेंजेज नहीं होगा, मतलब जो करेंट दिया जा रहा है उसमें कोई चेंजेज नहीं होगा। तो चेंजेज किस में होगा, I L घटेगा तो आई जेड बढ़ेगा, है ना। देखिए आठ है, फाइव प्लस तीन है, तो पाँच प्लस तीन आठ होता है। हमको आठ को सेम ही रखना है, तो इसको हम दो करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो ये दो हो गई, इसमें घटा तो देखिए पाँच से क्या हो गया, छः हो गया, छः में बढ़ गया। तो वही चीज़ बोल रहे हैं कि I S रखना है तो क्या होगा, I L को घटा रहे हैं तो I Z को उस टाइम बढ़ना पड़ेगा। तो ये जो I Z है, वो I Z है वो किससे ग्रेटर देन हो जाएगा, I Z maximum, क्योंकि यहाँ पे I Z क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तुम देखिए बाबू, कोई चीज़ था, कोई कोई चीज़ नहीं था, हम सिर्फ समझना है। देखिए आर एल डिक्रीज करेगा तो डिक्रीज करेगा तो आई is equal to क्या पढ़े, we upon are. तो ये डिक्रीज करेगा तो ये क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा तो I S is equal to क्या जाने, I L plus I Z. तो आई कहाँ गया, I L बढ़ रहा है, I L बढ़ रहा है तो I Z क्या होगा, घटेगा, मिनिमम होगा। तो I L बढ़ेगा तो I Z decrease करेगा, V naught is equal to V Z as long as I Z जो होगा less than I Z minimum होगा। कहाँ तक घटेगा या कहाँ तक बढ़ेगा, मिनिमम और मैक्सिमम तक ही, उससे ज़्यादा होगा तो डायोड ही डैमेज कर जाएगा, ठीक है। तो I hope इतना तक आप लोग को क्लियर होगा कि क्या पॉइंट बोले। अगर आपको नहीं समझ में आया तो बैक करके देखिए, आपको पक्का समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया बाबू। अब हम इस पे न्यूमेरिकल चल लेते हैं, ठीक है। दो न्यूमेरिकल करवा देते हैं, दोनों क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मतलब पूरा जेनरल डायोड आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगर मॉड्यूल वन खत्म होने को है, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो सपोर्ट जरूर करें ताकि आपको और से बेटर से बेटर फैसिलिटी दिया जा सके आने वाले टाइम में, ठीक है। आप जितना सपोर्ट करेंगे आपके अकॉर्डिंग ही क्या होगा, ये चैनल ग्रो करेगा और आपको डिजिटल बोर्ड पे बताया जाएगा। बस आपका सपोर्ट चाहिए, ठीक है। तो Zener diode shunt regulator regulator numerical problem, ठीक है। इसमें हम लोग न्यूमेरिकल बना रहे हैं। तो पहला न्यूमेरिकल है यहाँ पे, In the circuit shown, Zener diode has breakdown voltage 6 volt and knee current 5 ampere. Calculate minimum value of resistance R so that the output voltage remains constant as 6 vo-, uh, 6 volt. एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि in the circuit shown in Zener diode, जो दिया हुआ है जेनर डायोड दिख रहा है आपको, देखेंगे पता चल रहा है जेनर डायोड है। ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना है, सिक्स वोल्ट है। ब्रेकडाउन वोल्टेज इसी को बोलते हैं ना, ठीक है। तो ब्रेक डाउन वोल्टेज है जो सिक्स वोल्ट है। नी करंट, नी करंट का मतलब जहाँ से वो करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ होगा, जहाँ से वोल्टेज के बाद करें, मतलब वोल्टेज जहाँ से, जिसे सिलिकॉन के लिए जीरो पॉइंट सेवन बता रहे थे ना, जहाँ से मिनिमम ऐसा करंट या मिनिमम ऐसा वोल्टेज या मिनिमम ऐसा एनर्जी जिससे आगे प्रोसीड होता है, उसको हम लोग थ्रेशोल्ड या नी भी कहते हैं। थ्रेशोल्ड जब थ्योरी पढ़ा आप पीछे पढ़ के आए होंगे तो ये सब चीज़ क्लियर होगा। थ्रेशोल्ड को ही की नी के नाम से जान रहे थे, ठीक है। तो जो नी करेंट है वो कितना है, फाइव, यानी आई मिनिमम है, ठीक है। ये जो नी मतलब आई मिनिमम समझिएगा, ठीक है, I Z minimum समझिएगा नी का मतलब। Calculate minimum value of resistance, यानी आर मिनिमम पूछ रहा है, आर मिनिमम पूछ रहा है। तो are is equal to क्या होता है, जो आर मिनिमम इजकल टू क्या निकालेंगे, वी अपॉन आई, ठीक है, वी अपॉन आई। तो यही भी, जो भी है और आई है, यही दोनों हमको फाइंड आउट कर लेना है, फाइंड आउट करके पुट कर देंगे, हो गया, ठीक है। डेट द आउटपुट वोल्टेज कितना दिया हुआ, सिक्स वोल्ट। तो आउटपुट आपको पता है, यहाँ से हमको करेंट निकालना पड़ेगा क्योंकि वोल्टेज भी पता है, वोल्टेज भी पता है, खाली करेंट निकल जाएगा तो हमको आर मिनिमम, अब कौन सा करेंट निकलना चाहिए, आर मिनिमम पूछा है तो वोल्टेज बटा आई मैक्सिमम हमको चाहिए, आई जेड मैक्सिमम चाहिए तब ना मिनिमम बनेगा, रेसिप्रोकल है ना, तो हमको मैक्सिमम चाहिए। तो चलिए निकालना सीखते हैं। आप के वी एल के सी एल पढ़ के आए हैं फर्स्ट सेमेस्टर में, तो के वी एल के सी एल देखे होंगे। तो के वी एल के सी एल में क्या था कि लूप में हम, अ, के वी एल लगाते थे, तो यहाँ में मान लीजिए लगाएं तो क्या हो गया, वी एस है दस, तो वी एस माइनस भी, क्योंकि ये छोटा वाला के है बड़ा वाला, पॉजिटिव निगेटिव, तो निगेटिव ये जो क्लॉकवाइज लगाए हैं यहाँ पे, क्लॉकवाइज लगाए हैं तो ये निगेटिव से पास करेगा तो माइनस भी, ये क्या है रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस इंटू आई करंट कर देंगे तो वोल्टेज में कन्वर्ट हो जाएगा, तो पचास वोल्टेज, ठीक है, पचास आई एस वोल्टेज हो गया। और ये क्या है वी जेड है, ठीक है, यहाँ पे क्या मिलेगा वी जेड, ये जो जेनर के अक्रॉस ब्रेक डाउन जेनर के अक्रॉस होगा जो क्या होगा V Z is equal to zero. तो यहाँ से निकालना चाहते हैं तो वी जे, ये माइनस वी एस तो प्लस वी एस, ये प्लस जेड तो वी जेड तो माइनस वी जेड बटा आई एस है ना, तो आई एस बटा ये पचास है जो क्या था, पचास जो था क्या है आर एस है, मतलब रेजिस्टेंस है, तो ही रेजिस्टेंस से भागा दे दिए, और रेजिस्टेंस कितना है पचास है, तो वी एस का वैल्यू कितना था दस एम्पियर, सॉरी दस वोल्टेज दिया हुआ था, ये देखिए वी एस का वैल्यू कितना है दस वोल्टेज, वी जेड का वैल्यू कितना है, ब्रेक डाउन वोल्टेज कितना है सिक्स वोल्ट बट आर एस का वैल्यू कितना है, रेजिस्टेंस कितना है पचास, तो यानी आई एस निकल गया अस्सी एम्पियर, ठीक, मिली एम्पियर, ठीक है, अस्सी मिली एम्पियर। आई एस का वैल्यू निकल गया, आई जेड मिनिमम जिसको नी पॉइंट बोल रहे थे, नी पॉइंट बोलिए या आई जेड मिनिमम बोलिए, तो कितना है फाइव मिली एम्पियर है। तो I S I Z minimum निकल गया, तो I L नहीं निकाल लीजिएगा, तो वहीं से निकाल लीजिए। तो क्या हो गया I S equal to I Z plus I L maximum. Here I S fix है तो आई जेड को डिक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है, आई जेड को डिक्रीज कीजिएगा तो ये क्या होगा, यानी आई जेड मिनिमम रखिएगा तो ये I L क्या होगा मैक्सिमम होगा। आप देख रहे थे ना पीछे, ठीक है, तो आई जेड मिनिमम होगा तब आई एक्स I L क्या होगा मैक्सिमम। वही पीछे जस्ट समझा रहे तो वहाँ समझ के आए ना कि कोई भी जैसे आई है ये आठ है और तीन प्लस पाँच होता है, तो हम इसको अगर घटाते हैं तो ये बढ़ना तब ना इसके बराबर होगा, पाँच से मान लीजिए चार कर दिए तो तीन से क्या हो जाएगा चार, तब ना चार चार आठ होगा। तो उसी तरह से अगर हम आई एस यहाँ पे फिक्स है तो आई जेड को अगर हम मैक्सिमम कर रहे हैं, I L को मैक्सिमम कर रहे हैं, तो आई जेड उस टाइम क्या होना चाहिए मिनिमम होना चाहिए।
तो देखिए अब I L maximum is equal to I S minus I Z minimum. I S का वैल्यू कितना था, अस्सी मिली एम्पियर, और आई जेड मिनिमम नी, नी का वैल्यू कितना दिया हुआ था, नी को ही आई जेड मिनिमम बोल रहा है, तो कितना है फाइव मिली एम्पियर, घटा देंगे आ गया सेवेंटी फाइव मिली एम्पियर, ठीक है। एक वैल्यू तो आ गया, I L maximum आ गया, हमको मिनिमम निकालना था ना, तो मिनिमम के लिए क्या कर सकते हैं, वोल्टेज बटा जो I L maximum करेंगे तो नहीं रेसिप्रोकल होता है, मैक्सिमम करेंगे तो ये क्या होगा, मिनिमम होगा। तो छः बटा वी नॉट का वैल्यू छः था बटा I L maximum, तो इसको हम लोग एम्पियर में बदल देते हैं, तो एम्पियर में पचहत्तर, ये पचहत्तर मिली एम्पियर था ना, तो पचहत्तर इंटू दस के पावर माइनस थ्री एम्पियर में बदल दिए। तो वोल्टेज अपॉन करंट क्या कहलाता है, रेजिस्टेंस ओम, ठीक है। तो इसको डिवाइड कीजिएगा तो अस्सी ओम आ जाएगा। अब we note जो है वी एल के बराबर ही होगा, क्योंकि पैरेलल में जो होता है, पैरेलल था ना, we note और वी एल क्या था, देख लीजिए क्वेश्चन में, एक सेकेंड, we note और वी एल क्या था, दोनों पैरेलल था। ये जो we note है, ये we note है, और वी एल जो है वो क्या है, वी जेड है, वी एस है, सब आपस में क्या है, पैरेलल है, तो उसी वैल्यू हो जाएगा। पैरेलल में वोल्टेज हमेशा सेम होता है, तो V naught is equal to V Z, V Z लिख दीजिए, वी जेड, ठीक है। तो V Z is equal to six volt, ठीक है। तो यही आंसर हो गया। कितना सिंपल क्वेश्चन था, खाली बस एकदम बेसिक चीज है, खाली देखिए यहाँ पे भी वही है, तो समझा देते हैं, ऐसे तो मतलब समझाएंगे कुछ बना ही देते हैं, ठीक है। A Zener diode with breakdown voltage of 6 volt, knee current 5 milliampere and maximum allowed power dissipation 300 megawatt है, is used in the circuit, so calculate minimum and maximum load current. I L maximum निकालना है और I L minimum निकालना है, ये दोनों निकालना है, ठीक है, बस यही दोनों निकालना है। And remain constant at voltage 6, जी जो ब्रेकडाउन वोल्टेज दिया हुआ है 6 दिया हुआ है, यहाँ पे 9 दिया हुआ है इसका वैल्यू, इस वोल्टेज का 50 रेजिस्टेंस है, I Z का वैल्यू इसमें फ्लो कर रहा है, मतलब यहाँ से जो करेंट जा रहा है वो दो भाग में डिवाइड हो जा रहा है, एक लोड रेजिस्टेंस के तरफ, एक ब्रेकडाउन वोल्टेज के तरफ, ठीक है। तो ये I S का वैल्यू होगा, जो I S जा रहा है वही दो भाग में टूटा है ना, तो उसी का समेशन होता है, ठीक है। तो I Z और क्या हो जाएगा यहाँ पे, I L और I Z दोनों समेशन हो जाएगा। तो वही निकालने बोल रहा है, तो I Z minimum का वैल्यू दिया हुआ, नी पॉइंट दिया हुआ है, नी पॉइंट मतलब I Z minimum, ठीक है। चलिए पी जेड मैक्सिमम दिया हुआ, पावर दिया हुआ है, तो इसको लिख देते हैं, और I L minimum निकालना है, आई एक्स मैक्सिमम निकालना है, ठीक है, बराबर व्हाट लगा हुआ है, कॉमा, इसको सुधार लीजिएगा कॉपी में, ऐसा ना लगे कि I L minimum बराबर I L maximum है, मतलब I L minimum निकालना है, I L maximum निकालना है, जो लिखा हुआ था, ठीक है, गलती से छूट गया होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह देना, ठीक है। तो I L minimum निकालना है, I L maximum निकालना है।
तो अभी आप फार्मूला पढ़े थे I is equal to क्या होता है, करंट is equal to क्या होता है, volt upon, voltage upon resistance होता है। तो वोल्टेज क्या होगा यहाँ पे, V S minus V Z, V S minus ये है वी एस आपका है, ये क्या है वी जेड है, ठीक है, ये वी जेड है। तो <clears throat> देखते हैं यहाँ पे V S minus V Z upon R S, V S का वैल्यू नाइन, वी जेड का वैल्यू सिक्स बटा फिफ्टी। इसको सोल्यूशन करेंगे three by fifty milli ampere में बदल देंगे, आ जाएगा सिक्सटी मिली एम्पियर। अब यहाँ से देखिएगा वही रिलेशन है कि I L minimum है तो जेड को मैक्सिमम होना पड़ेगा, मिनिमम एक मिनिमम रहेगा दूसरा को मैक्सिमम होना पड़ेगा। तो यही यहाँ से क्या निकल जाएगा, I L minimum निकल जाएगा। तो I L minimum is equal to I S minus I Z maximum. I S का मान तो पता है, लेकिन ये I Z maximum कहाँ से आएगा, तो P Z maximum is equal to क्या होता है, पावर is equal to क्या होता है, V I, power is equal to क्या होता है, वी आई। तो पी मैक्सिमम है तो यहाँ पे जेड भी मैक्सिमम होगा, ठीक है। तो P Z is equal to V Z into Z maximum. तो I Z maximum is equal to क्या हो जाएगा, पी बटा वी, पी बटा वी यानी इधर गुना आई निकलना है तो ये भी क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। तो पी जेड मैक्सिमम बटा वी जेड तीन सौ बटा छः आ गया फाइव फिफ्टी मिली एम्पियर। तो उसी का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिए, तो I L minimum आ गया दस मिली एम्पियर। अब I Z maximum निकालिए, तो I Z maximum के लिए I Z minimum यहाँ पे होगा, I L maximum के लिए यहाँ पे मिनिमम होगा। तो I S कितना दिया हुआ है सिक्सटी, और नी पॉइंट वाला कितना, नी पॉइंट को ही I Z minimum बोलते हैं, I Z minimum. I Z maximum दिया था तो यहाँ पावर दिया होता, पावर से निकाल लिए, ठीक है। तो I S minus I Z minimum साठ माइनस पाँच आ गया पचपन मिली एम्पियर। तो यही आपको निकालना था, सिर्फ I L minimum निकालना था और I L maximum निकालना था। तो I hope module one आपको बढ़िया लगा होगा पढ़ने में, ठीक है। इस और धीरे धीरे इम्प्रूव ही होगा, मॉड्यूल टू इससे और अच्छा होगा और बेटर होगा, मॉड्यूल थ्री इससे और बेटर होगा, क्योंकि हम लोग जैसे जैसे एक्सपीरियंस की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे और थोड़ा सही ही होते जाता है, कभी डिक्रीज नहीं होता है। तो अच्छा लगा होगा, इससे दस परसेंट और अच्छा लगेगा मॉड्यूल टू, उससे और दस परसेंट अच्छा लगेगा।